Welcome to my channel mirhacoachingacademy। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी Appendicular skeleton में बोन्स ऑफ upperlimbs को। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को subcribe कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर कीजिएगा अगर आपको मेरी वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लगती हैं तो। मैं आपके साथ ट्रिक भी शेयर करूँगी बोन्स ऑफ upperlimbs को याद रखने के लिए। So stay tuned with me. Start करते हैं topic bones of upper limbs. Appendicular skeleton क्या होता है? Appendicular skeleton में हमारे पास shoulder girdle with upper limbs and pelvic girdle with lower limbs आता है। शोल्डर गिर्डल क्या होता है? शोल्डर गिर्डल को हम pectoral girdle भी कहते होते हैं। शोल्डर गिर्डल में टू बोन्स होती हैं हमारे पास, उन बोन्स को हम कहते हैं कि scapula and clavicle. Shoulder girdle जो होता है वो सेट ऑफ बोन्स होता है जो कनेक्ट करता है upperlimbs को एक्सियल स्केलेटन के साथ। अब बोन्स मैंने बताया स्कैपुला और क्लेविकल होता है। स्कैपुला की अगर हम बात करें, स्कैपुला जो होती है वो फ्लैट ट्रायंगुलर शेप बोन होती है। आपको यहाँ पे नज़र आ रही होगी, ये स्कैपुला बोन है, ये फ्लैट ट्रायंगुलर शेप बोन है। टू इन नंबर होती है, बोथ साइड पे होती है ना, शोल्डर पे, तो टू इन नंबर होती है। Lies on superior posteriorly on both side. Superior posteriorly की हम बात करें means toward head and back of the body, और both side of chest wall पे प्रेजेंट होती है। और सुपरफिशियली ये किधर होती है? रिब से के साथ होती है। और इसमें स्कैपुला में गैल, गैलिनॉइड कैविटी होती है। गैलिनॉइड कैविटी क्या होती है? गैलिनॉइड कैविटी को हम कह सकते हैं articular surface. Articular surface means के ये शैलो डिप्रेशन होता है बोन के ऊपर जो कि दूसरे बोन को फिट करता है, जॉइंट्स बनाता है। और स्कैपुला जो बोन होती है उसका जो वो उसमें फिट होता है गैलिनॉइड कैविटी में head of humerous. Head of humerous जो वो गैलिनॉइड कैविटी में क्या होता है, फिक्स होता है, फिट होता है। यहाँ पे भी लिखा भी हुआ है through which head of humerous attach. और स्पाइन, स्पाइन क्या होता है? Humerous के साथ ये स्पाइन की अगर हम बात करें, स्पाइन जो होती है ये प्रोमिनेंट प्लेट होती है बोन की जो क्रॉस करती है obliquely the medial fourth fifth of dorsal surface of scapula at its upper part. यहाँ पे आपको ये जो बोन नज़र आ रही है इसकी बैक साइड पे जो बोन है वो स्पाइन बोन है। इस तरह तो आपको नज़र नहीं आएगी, मैं आपको डायग्राम यहाँ पे शो करवा दूंगी, आप देख लीजिएगा।
Then acromion process. Acromion process जो होता है ये बोनी प्रोसेस होता है स्कैपुला के ऊपर। ये आपको नज़र आ रहा है एक्रोमाइन प्रोसेस बोनी प्रोसेस होता है स्कैपुला के ऊपर। और इसकी जो होती है ये जब स्कैपुलर स्पाइन होती है पीछे उसके कंटिन्यूशन में आता है, जहाँ पर स्पाइन एंड होता है उससे आगे एक्रोमाइन प्रोसेस स्टार्ट होता है। Then clavicle bone. Clavicle क्या होती है, ये इसे कॉलर बोन भी कहते हैं। ये जो क्लेविकल होती है इसे हम कॉलर बोन भी कहते हैं। और ये एस शेप होती है, टू इन नंबर होती है, बहुत साइड पे प्रेजेंट होती है ना, इस टू टू इन नंबर होती है। और इसका जो मीडियल एंड होता है वो आर्टिकुलेट किसके साथ आर्टिकुलेट करता है, आर्टिकुलेट्स मीन जॉइंट्स बन, जहाँ पे दो बोन्स मिलती हैं और उसे आर्टिकुलेशन पॉइंट कहते हैं। Artic two bones articulate and form a joint. किसके साथ आर्टिकुलेट करती है, मैनोब्रियम ऑफ स्टर्नम। मैनोब्रियम क्या है, ये एक लार्ज क्वाड्रेंगुलर शेप बोन होती है जो कि प्रेजेंट होती है बॉडी ऑफ स्टर्नम पे। सामने वाले जो बोन आती है वहाँ पे मैनोब्रियम उसे कहते हैं। और जॉइंट कौन सा बनता है, क्लेविकल के साथ स्टर्नम का, मैनोब्रियम ऑफ स्टर्नम का स्टर्नो क्लेविकुलर जॉइंट। और अगर हम लेटरल एंड की बात करें तो एक्रोमाइन ऑफ स्कैपुला के साथ जॉइंट बनाता है क्लेविकल। कौन सा जॉइंट बनाता है, यहाँ पे आपको एक्रोमाइन और ये नजर आ रहा होगा, ये क्या कौन सा जॉइंट बनता है, यहाँ पे एक्रोमियो क्लेविकुलर जॉइंट बनता है। सो ये है diagram of clavicle and scapula. यहाँ पे स्कैपुला है, ये एक्रोमाइन है, इसके बैक साइड पे स्पाइन भी है। और यहाँ पे आपको गैलेनाइड कैविटी जिसमें ये हेड ऑफ Humerous जो है वो फिट हुआ है, ये गैलेनाइड कैविटी है। और ये, ये जो बोन है स्कैपुला, ये ट्रायंगुलर शेप बोन है। Then हम upperlimbs की बात करते हैं। upperlimbs में क्या आता है, upperlimbs को हम फोर लिम्स भी कहते हैं। upperlimbs में जो बोन्स आती हैं उसमें होता है Brachium. Brachium क्या होता है, अपर सेगमेंट ऑफ Arm जो होता है जो कि शोल्डर से एल्बो तक जाता है उसे Brachium कहते हैं। और एंटीएम एंटी Brachium मीन Brachium की ऑपोजिट साइड पे या upper segment of the arm between elbow and wrist, उसे हम एंटी आर्चियम कहते हैं या Forearm कहते हैं। और Hand, Hand इसमें आता है। upperlimbs में क्या क्या आता है, Arm, Forearm और hand, brachium, antibrachium and hand. Then आगे डिस्कस करते हैं Brachium को। Arm में क्या आता है या Brachium में क्या आता है, Humerous बोन। Humerous बोन कौन सी बोन होती है, यहाँ पे आपको ये जो बोन नजर आ रही है ये Humerous बोन है। और हमारे जो अपर सेगमेंट है Arm का वो वहाँ पे जो एक बोन प्रेजेंट है उसे हम Humerous कहते हैं। Humerous बोन के क्या होते हैं, हेड होता है, नेक, बॉडी या शाफ्ट और डिस्टल सरफेस होती है। हेड की बात करते हैं हम, Humerous का जो हेड होता है वो सेमी सर्कुलर होता है। यहाँ पे आपको हेड नज़र आ रहा होगा, ये सेमी सर्कुलर शेप में है और ये जॉइंट बनाता है ग्लेनॉइड कैविटी में। जो आ, मैंने बताया था ग्लेनॉइड कैविटी होती है, वो डिप्रेशन होता है जिसमें Humerous के बोन के जो हेड है वो फिट होता है। ये कहाँ पे जॉइंट बनाता है, ग्लेनॉइड कैविटी के जो स्कैपुला की ग्लेनॉइड कैविटी है उसमें जॉइंट बनाता है। और distal to the head, head की तरफ इसका जो डिस्टल पार्ट होता है वो उसमें rough and to rough and projection होती हैं जिसे हम ग्रेटर और लेसर ट्यूबरिकल्स कहते हैं। डिस्टल अगर हम कहें तो डिस्टल का जो डायरेक्शन है वो क्या है कि situated away from the centre of body, away from the centre of body जो पार्ट होता है उसे हम डिस्टल कहते हैं। अब distal to the head, head से distal away from the head क्या होगा, दो रफ एंड प्रोजेक्शन होंगी जिसे हम ग्रेटर और लेसर ट्यूबरिकल्स कहते हैं। कहाँ पे होता है, between there is a deep groove, इनके दरमियान में क्या होता है, डीप ग्रूव प्रेजेंट होता है। यहाँ पे आपको ये ग्रेटर ट्यूबरिकल नजर आ रहा होगा, यहाँ पर लेसर ट्यूबरिकल नजर आ रहा। अब ग्रेटर ट्यूबरिकल क्या होता है, लेसर ट्यूबरिकल क्या होता है। ग्रेटर ट्यूबरिकल जो होता है वो प्रोमिनेंट एरिया होता है बोन्स का टॉप ऑफ Humerous पे, और जो लेसर ट्यूबरिकल्स होता है ये मच स्मॉलर होता है और लोकेट कहाँ पे करता है, मीडियली लोकेट करता है। यहाँ पे आपको मीडियली नजर आ रहा होगा ये लेसर ट्यूबरिकल प्रेजेंट है। Then shaft, shaft क्या है, शाफ्ट को हम बॉडी भी कहते हैं और डायफिसिस भी कहते हैं, और इसमें डेल्टाइड ट्यूबरिसिटी होती है। अब डेल्टाइड ट्यूबरिसिटी क्या होती है, वो रफ एंड सरफेस होती है lateral surface of shaft of humerus पे। Lateral surface of shaft of humerus पे ये शाफ्ट है, इसकी जो लेटरल सरफेसेस सरफेस है वहाँ पे डेल्टाइड ट्यूबरिसिटी प्रेजेंट होती है और इसमें क्या होता है, बोन मैरो प्रेजेंट होता है। डिस्टल सरफेस की हम बात करें, Humerous की दो सरफेस होती हैं, डिस्टल सरफेस पे दो सरफेसेस होती हैं जो कि आर्टिकुलेट करती है किसके साथ, Radius और ulna के साथ, और क्या करती हैं, एल्बो जॉइंट को बनाती हैं। Radius और ulna जो है वो Antibrachium की बोन्स है या Forearm की बोन्स है। ये है Humerous के डिटेल जिसमें हेड, शाफ्ट और डिस्टल सरफेस आ गई। Then हम Forearm की बात करते हैं। Forearm में क्या आता है, Forearm में Radius और ulna आती है। Radius और ulna ये दो बोन्स होती हैं Forearm की, और ulna जो होती है वो medial to the radius bone और लॉन्गर होती है किससे, Radius से। अब ulna और Radius आर्टिकुलेट किसके साथ करती हैं, Humerous के साथ आर्टिकुलेट करती हैं एल्बो जॉइंट पे, और कार्पल के साथ करती हैं रिस्ट जॉइंट पे। अब बोन्स देखते हैं हम ulna और Radius. यहाँ पे अगर आप बोन देखें तो आपको ulna और Radius बोन दोनों नज़र आ रही होंगी। मैंने बोला था कि ulna जो होती है वो लॉन्गर किससे होती है? Radius से। और ulna बोन जो है वो लॉन्गर है Radius से। और यहाँ पे जो जॉइंट बनता है वो कौन सा जॉइंट बनता है? डिस्टल रेडियो अल्नर जॉइंट। यहाँ पे अल्नर नॉच भी प्रेजेंट होती है और हेड ऑफ ulna आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा, हेड ऑफ ulna. और ये जो बोन होती है ये तो यहाँ पे इसका जॉइंट बनता है किसके साथ? रिस्ट पे इसका जॉइंट बनता है कार्पल बोन के साथ, और इसका जो जॉइंट बनता है एल्बो जॉइंट वो Humerous के साथ इन दोनों का बनता है। सो ये है diagram of ulna and radius. यहाँ पे आपको हेड भी Radius का नज़र आ रहा होगा, यहाँ पे ये नेक है Radius का, and then this is radius bone and this is ulna bone and styloid process of radius यहाँ प्रेजेंट है। Then आपको यहाँ पे रेडियल नॉच नज़र आ रही होगी, हेड नज़र आ रहा होगा Radius का, और यही सारा प्रोसेस है। और इसमें एक कैविटी होती है जो कि एक दूसरे के साथ ये जो मेम्ब्रेन्स होती है, दोनों बोन्स होती हैं, ये मेम्ब्रेन के साथ अटैच होती हैं। इस मेम्ब्रेन को हम कहते हैं इंटरऑसियस मेम्ब्रेन। और ये जो बोन होती है ये जैसे मैंने बताया स्टीलाइट प्रोसेस होता है Radius का, वैसे ही ulna का भी आ, कौन सा प्रोसेस होता है? ओलिक्रेनॉन प्रोसेस। Then अब हम देखते हैं हैंड। हमने डिस्कस कर लिया Arm, Humerous को डिस्कस किया Arm में, Forearm में हमने Radius और ulna को डिस्कस किया। अब हम हेड को Hand को डिस्कस करते हैं, सॉरी। Hand में हम देखें तो Hand में carpal bones आती हैं जो कि रिस्ट में प्रेजेंट होती है, then metacarpal और Phalanges. कार्पल, metacarpal और Phalanges की जब बात करते हैं तो कार्पल बोन्स होती है वो एट बोन्स होती हैं जो कि अरेंज होती हैं रो में, फोर फोर अरेंज होती हैं, फोर प्रॉक्सिमल रो में अरेंज होती हैं और फोर डिस्टल रो में अरेंज होती हैं। और जो आर्टिकुलेशन अगर हम देखें प्रॉक्सिमल और ये जो डिस्टल बोन्स हैं इनके नाम भी हैं, आर्टिकुलेशन बाद में देखते हैं। प्रॉक्सिमल में हम देखें scaphoid bone, lunate, triquetrum, pisiform और डिस्टल रो में ट्रेपेजियम, ट्रेपेजॉइड, कैपिटेट, हेमेट। ये बोन्स होती हैं। ये बोन्स के नाम याद रखना मुश्किल है, अगर हम इसको ट्रिक के ज़रिए याद रखें तो वो इजी होगा, वो मैं आपको लास्ट में बताती हूँ ट्रिक। आर्टिकुलेशन अगर हम देखें, ये जो प्रॉक्सिमल रो है जिसमें स्केपाइड, ल्यूनेट, ट्राइक्यूटियम और पिसीफॉर्म आती है, ये जॉइंट बनाती हैं किसके साथ? Radius और ulna के साथ।
और ये जो डिस्टल होती है जिसमें ट्रेपीजियम, ट्रेपेजॉइड, कैपिटेट और हेमेट होती है, ये जॉइंट बनाती है Metacarpal के साथ। और ये जो बोन होती है ये एक दूसरे के साथ क्लोज होती हैं और इनके दरमियान लिगामेंट्स होता है ताकि इनमें जो मूवमेंट्स होती है वो इजीली हो सके। Metacarpal बोन जो होती है वो फाइव होती हैं और ये जो होती हैं वो पाम ऑफ हैंड बनाती हैं और इनकी जो नंबरिंग होती है वो थंब साइड से स्टार्ट होती है। आर्टिकुलेशन अगर हम देखें, इसका जो प्रॉक्सिमल एंड है वो किसके साथ आर्टिकुलेट करता है? कार्पल बोन्स के साथ जॉइंट बनाता है। और डिस्टल एंड जो होता है इसका वो किसके साथ आर्टिकुलेट करता है? Phalanges के साथ। अब Phalanges क्या होता है? ये फिंगर बोन्स होती हैं। फिंगर बोन्स कितनी होती हैं? फोर्टीन इन नंबर होती हैं ईच हैंड पे। और ये क्या बनाती हैं? फिंगर्स ऑफ हैंड और two in thumb and three in each. मतलब Phalanges जो होती हैं वो दो थंब में होती हैं और तीन तीन जो होती हैं वो हर फिंगर में प्रेजेंट होती है। आर्टिकुलेशन अगर हम इनकी देखें, ये आर्टिकुलेट करती हैं Metacarpal बोन्स के साथ और जॉइंट क्या बनाती हैं, जब इनके आर्टिकुलेशन के दरमियान ये क्या जॉइंट बनाते हैं कि ये हिंज जॉइंट बनाती होती हैं। अगर हम इनके डायग्राम देखें, यहाँ पे आप, आप बोन्स ऑफ हैंड की डायग्राम देखें, डॉर्सल व्यू है ये। यहाँ पे आपको ये कार्पल बोन्स नजर आ रही हैं जो कि एट बोन्स हैं और ये Metacarpal बोन्स हैं, ये जो पाम ऑफ हैंड बनाती हैं। ये Phalanges है, two in number in thumb and three in each finger. यहाँ पे आपको ये नज़र आ रही होंगी, ये थ्री इन ईच फिंगर्स हैं और यहाँ पे ये टू इन नंबर है थंब में। देन ये Metacarpal, ये Phalanges. और Phalanges में अगर हम देखें तो इसके भी अलग अलग है, डिस्टल फैलेंक्स, मीडियल फैलेंक्स और प्रॉक्सिमल फैलेंक्स। और ये जो फिंगर है ये इंडेक्स फिंगर है, ये सेकंड फिंगर है, third finger and fourth finger. और जहाँ पे ये जॉइंट्स बनते हैं जो इन डिस्टल फिंगर फैलेंक्स में और मीडियल फैलेंक्स में और यहाँ पे ये जो प्रॉक्सिमल फैलेंक्स है, इनमें जॉइंट जो बनते हैं इनके अलग नेम है। इंटर फेलेंजियल जॉइंट यहाँ पे बनता है और यहाँ पे जो जो जॉइंट बनता है Metacarpal और प्रॉक्सिमल Phalanges में, इसे कहते हैं हम मेटाकार्पोफेलेंजियल जॉइंट, इसे हम कहते हैं। सो, ये है diagram of bone of hand. अब हम ट्रिक की तरफ आते हैं। ट्रिक क्या है? बोन्स जो Antibrachium और Brachium की बोन्स हैं इनको याद रखना इजी है। जैसे कि अगर हम याद रखें कि humerus, radius, ulna, carpal, metacarpal और Phalanges, सो सिंपल इनके नाम याद रखना। लेकिन जो बोन्स हमने डिस्कस की कार्पल में वो कौन सी थी कि स्पीनॉइड, सॉरी मैं स्पीनॉइड बोल गई, scaphoid, lunate, triquetrum, pisiform, trapezium, trapezoid, capitate and hamate. In bones के नाम याद रखना डिफ़िकल्ट है, इसके लिए बहुत इजी एक ट्रिक है जो कि मैं आपको बताती हूँ। वो क्या ट्रिक क्या है?
जी ये है ट्रिक, इसको याद रखना बहुत इजी है। आप एक लाइन याद रखोगे और आपको इन बोन्स के नाम याद रहेंगे। क्या लाइन है? She looks too pretty try to catch her. She looks too pretty try to catch her. अब कैसे ये होगा? शी का जो फर्स्ट लेटर है एस स्कैपॉइड, लुक्स का जो एल है ल्यूनेट, टी ट्राइक्यूटियम और प्रीटी का जो पी है पिसिफॉर्म और ट्राई का जो टी है ट्रेपिजियम और टू का जो टी है ट्रेपिजॉइड, कैच का सी कैपिटेट और हर का जो एच है वो क्या है हेमेट। सो ये है ट्रिक जो कि याद रखनी है हमें बोन्स ऑफ कार्पल को याद रखने के लिए। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। अगर कुछ भी समझ नहीं आई तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching my video. दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।